Hello friends, welcome to study news. हमारे देश में तीसरी बार न्यू Education Policy आई है। इस पॉलिसी में school education, board exam, graduation में काफ़ी चेंजेस हुए हैं। स्टूडेंट्स पर से बोर्ड एग्ज़ाम का भार कम किया जाएगा और पढ़ाई बीच में छूटने पर पहले की पढ़ाई बेकार नहीं होगी। ग्रेजुएशन में एक साल की पढ़ाई पूरी होने पर सर्टिफिकेट और दो साल की पढ़ाई पूरी होने पर डिप्लोमा सर्टिफिकेट दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में नई नीति पर मुहर लगाई गई है। शिक्षा पर सरकारी खर्च चार फीसदी से बढ़ाकर जीडीपी का छः फीसदी तक करने का लक्ष्य है। सो, जानेंगे इस न्यू Education Policy के बारे में। Let us start. इसमें सभी स्तरों पर शिक्षा के लिए सभी जगह पहुंच बनाना है ताकि सभी पिछड़े इलाके में कोई अशिक्षित न रहे और इसके लिए हर जगह स्कूल और कॉलेज के निर्माण कराना है। इस नई नीति में बच्चों में शिक्षा के प्रति जिज्ञासा बढ़ाना, टीम वर्क, सदाचार, art, रिलेशनशिप विथ नेचर और बच्चे खुद के टैलेंट को पहचाने, इसके लिए काम किया जाएगा इस पॉलिसी में। एक इंपॉर्टेंट हिस्सा ये भी है इस पॉलिसी का कि बच्चों पर पढ़ाई का बोझ न हो, उनकी किताबों का बोझ कम किया जाएगा, उन्हें एक्सपेरिमेंटल नॉलेज देना, उनकी सोच और समझ पर फोकस करना और टीचर से इंटरेक्ट करना सिखाया जाएगा। इसमें लैंग्वेज पर भी विशेष ध्यान दिया जाएगा ताकि बच्चों पर कोई लैंग्वेज बोझ न बन जाए या किसी विशेष लैंग्वेज की वजह से उसकी पढ़ाई पर कोई दिक्कत न हो, इन सब पर भी ध्यान दिया जाएगा। केंद्र सरकार ने बुधवार को nai shiksha niti को मंजूरी दे दी है। करीब चौंतीस साल बाद आई शिक्षा नीति में स्कूली शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा तक कई बड़े बदलाव किए गए हैं। इस nai shiksha niti की घोषणा मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने की है। हमारे इतिहास की ये तीसरी शिक्षा नीति है। इससे पहले हमारी Education Policy में 1968 और 1986 में चेंजेस किए गए थे। 1968 में Indra Gandhi और 1986 में Rajiv Gandhi हमारे देश के उस समय Prime Minister थे। और अब 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में न्यू Education Policy आई है। इसमें काफ़ी चेंजेस हुए हैं। इस न्यू पॉलिसी में study के फॉर्मेट को चेंज करके जो पहले टेन प्लस टू था उसे बदल दिया गया है, उसे अब five plus three plus three plus four format किया गया है। Study format में जो five plus three plus three plus four है उसमें जो फाइव है उसमें स्कूल के पहले पाँच साल में pre-primary school के तीन साल और class one और टू के foundation stage शामिल होंगे। इसका करिकुलम NCERT द्वारा तैयार किया जाएगा। इसके तहत बच्चों को खेलकूद और अलग अलग गतिविधियों के ज़रिए पढ़ाई करवाई जाएगी। study format के अनुसार जो तीन साल का स्टेज है, वो class 3 से फाइव तक का होगा। इसमें बच्चों को science, math, art, social science और ह्यूमैनिटी जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएँगे। तीन साल का Middle stage होगा, जिसमें class 6 से एट तक का स्टेज होगा। class 6 से बच्चों को professional और स्किल की शिक्षा दी जाएगी। स्थानीय स्तर पर इंटर्नशिप भी कराए जाएँगे। Middle stage से ही बच्चों को कंप्यूटर की भी जानकारी दी जाएगी। फोर्थ स्टेज class 9 से ट्वेल्थ तक का होगा। ये फोर ईयर का होगा। इसमें स्टूडेंट्स को सब्जेक्ट चुनने की आज़ादी होगी। इसमें Science या गणित के साथ फैशन डिजाइनिंग कोर्स भी बच्चे कर सकेंगे। पहले स्टूडेंट्स एक से दस तक सामान्य पढ़ाई करते थे, लेकिन और क्लास इलेवेंथ से सब्जेक्ट चुन सकते थे। फोर्थ स्टेज में स्टूडेंट्स के एनालिटिक एबिलिटी को भी बढ़ाया जाएगा। स्कूलों से स्ट्रीम study को ख़त्म किया जाएगा। अब स्टूडेंट्स अपने पसंद से कोई भी विषय पढ़ सकते हैं। न्यू Education Policy में फिफ्थ क्लास से जहाँ तक पॉसिबल है वहाँ तक बच्चे अपनी मातृभाषा, स्थानीय भाषा और अपनी राष्ट्रभाषा में study कर सकते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज एक सब्जेक्ट के तौर पे रहेगी। अगर स्टूडेंट्स इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। Sixth क्लास से बच्चों को कंप्यूटर की नॉलेज दी जाएगी। नाइन्थ एंड ट्वेल्थ क्लास तक परीक्षाएँ सेमेस्टर सिस्टम से होगी। एक साल में दो सेमेस्टर होंगे और हर छः महीने बाद परीक्षाएँ होंगी और सेमेस्टर्स के नंबर ऐड करके रिजल्ट बनाए जाएँगे। Higher education secretary Amit Khare ने बताया है कि इस न्यू पॉलिसी में मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू किया जाएगा। मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में एक साल के बाद सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन चार साल के बाद डिग्री मिल जाएगी। तीन साल की डिग्री उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्हें higher education नहीं लेना, जिन्हें रिसर्च नहीं करना। वहीं रिसर्च करने के लिए चार साल की डिग्री लेना अनिवार्य है और चार साल की डिग्री करने वाले स्टूडेंट्स एक साल में एमए कर सकेंगे। पाँच साल का संयुक्त ग्रेजुएशन मास्टर कोर्स लाया जाएगा और एमफिल को ख़त्म किया जाएगा। पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स में एक साल के बाद पढ़ाई छोड़ने का विकल्प होगा।
यूजीसी, एआईसीटीई का दौर खत्म होगा। Higher educational institutions online approval के आधार पर डिक्लेरेशन मिलेगी। अभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी और प्राइवेट यूनिवर्सिटी में अलग अलग नियम हैं। भविष्य में सभी नियम एक समान बनाए जाएँगे और फीस पर नियंत्रण का भी एक तंत्र तैयार किया जाएगा। सभी तरह के वैज्ञानिक एवं सामाजिक अनुसंधानों को नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बनाकर नियंत्रित किया जाएगा। उच्च शिक्षण संस्थानों को बहुविषयक संस्थानों में बदला जाएगा। शिक्षा में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर जोर दिया जाएगा। इनमें ऑनलाइन शिक्षा का क्षेत्रीय भाषा में कंटेंट तैयार करना, वर्चुअल लैब, डिजिटल लाइब्रेरी, स्कूलों, शिक्षकों और छात्रों को डिजिटल संस्थानों से लैस कराने जैसी योजनाएँ शामिल हैं। स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा के साथ कृषि शिक्षा, कानूनी शिक्षा, चिकित्सा शिक्षा और तकनीकी शिक्षा जैसी व्यावसायिक शिक्षा भी nai shiksha niti के दायरे में होगी। Art, music, craft, sports, yoga, community जैसे सब्जेक्ट भी कोर्स में इंक्लूड किए जाएँगे। Education Policy में चेंजेस के बाद मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला अपनाया जाएगा, मतलब विद्यार्थियों को स्कूल के सभी स्तरों और उच्च शिक्षा में संस्कृत को एक विकल्प के रूप में चुनने का अवसर दिया जाएगा। इस फॉर्मूले के अनुसार किसी भी स्टूडेंट्स पर कोई भी भाषा नहीं थोपी जाएगी। भारत की अन्य पारंपरिक भाषा और साहित्य भी विकल्प के रूप में उपलब्ध होगी। स्टूडेंट्स को एक भारत श्रेष्ठ भारत पहल के तहत छः से आठ ग्रेड के दौरान किसी समय भारत की भाषाओं पर एक परियोजना में भाग लेना होगा। कोरियाई, थाई, फ्रेंच, जर्मन, स्पेनिश, पुर्तगाली, रशियन आदि भाषाओं को सेकेंडरी लेवल में शामिल किया जाएगा। फॉरेन यूनिवर्सिटी को भारत में कैंपस खोलने की अनुमति होगी। भारत के स्टूडेंट्स वर्ल्ड के बेस्ट इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकेंगे, उन्हें विदेश नहीं जाना पड़ेगा। S C, S T, O B C और S E D G S students के लिए नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल को बढ़ावा दिया जाएगा। nep 2020 के तहत स्कूल से दूर रहे लगभग दो करोड़ बच्चों को मुख्य धारा में वापस लाया जाएगा। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे और प्रकाश जावड़ेकर जी ने मिलकर ये कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने nai shiksha niti के बारे में बताया है और अमित खरे जी ने एजुकेशनल कोर्स की गाइडलाइंस बताई हैं।
मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा जून 2017 में एक समिति का गठन किया गया था। इस ड्राफ्ट National Education Policy समिति के अध्यक्ष डॉक्टर के कस्तूरी रंगन हैं। इन्होंने 31 मई 2019 को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इसमें पहुंच, एक्टिविटी, क्वालिटी, सामर्थ्य और वर्तमान में शिक्षा प्रणाली द्वारा सामना की गई जवाबदेही की चुनौतियों का समाधान करना शामिल है। ड्राफ्ट नीति ने शिक्षा में सार्वजनिक निवेश के रूप में सकल घरेलू उत्पाद का 6 परसेंट खर्च करने की प्रतिबद्धता की पुष्टि की है। पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 1968 में आई थी, उसमें शिक्षा में सार्वजनिक व्यय की सिफारिश जीडीपी का 6 परसेंट होना चाहिए था, लेकिन हमारी जीडीपी का 6 परसेंट शिक्षा पर व्यय नहीं हो सका। ये केवल 2 से 4 परसेंट तक के बीच में ही रहा। दूसरी शिक्षा नीति में भी हमारी जीडीपी का 6 परसेंट व्यय करने की बात दोहराई गई थी। भारत में शिक्षा पर सार्वजनिक व्यय जीडीपी का 2.7 परसेंट था। न्यू Education Policy में शिक्षा पर अब जीडीपी को बढ़ाकर 6 परसेंट तक करने का लक्ष्य है। शिक्षा नीति अगले 10 वर्षों में शिक्षा में सार्वजनिक निवेश को दुगुना करना चाहती है। न्यू Education Policy आने के साथ ही मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो ये थी पूरी जानकारी इस न्यू Education Policy के बारे में। आई होप आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। So have a nice day.